Gharelu upay में आप सभी का स्वागत है। आज जो हम आपको बताने वाले हैं, कुत्ता काटने का सबसे अच्छा इलाज क्या है। जी हाँ, अगर आपको कोई कुत्ता काट ले तो उसका सबसे अच्छा इलाज क्या है, इसके बारे में आज हम आपको बताने वाले हैं। अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखते रहें। अगर घरेलू कुत्ता काटे तो कोई दिक्कत नहीं है, पर पागल कुत्ता काटने तो समस्या है। सड़क पर वाला कुत्ता काट ले तो आप जानते हैं नहीं कि उसको इंजेक्शन दी हुई है या नहीं, उसको उसने काट लिया तो आप डॉक्टर के पास जाएंगे, फिर वो चौदह इंजेक्शन लगाएगा, वो भी पेट में लगाएगा, उससे बहुत दर्द होता है और खर्च भी हो जाता है, कम से कम पचास हज़ार तक। कई बार गरीब आदमी के पास वो भी नहीं होते हैं। कुत्ता कभी भी काट ले, पागल हो, पागल से पागल कुत्ता काट ले, घबराइए मत, चिंता मत करिए, बिल्कुल ठीक होगा वो आदमी। बस उसको एक दवा दे दीजिएगा। दवा का नाम है Hydrophobinum 200। ये आपको होम्योपैथिक स्टोर पर मिल जाएगी और इस दवा का नाम मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिसे आप वहां से पढ़ सकते हैं और उसे कॉपी करके रख लेंगे। और जब भी अगर आपको अगर ये दवा लेनी हो तो यहाँ से आप इस नाम को निकाल सकते हैं ताकि आप भूलें ना। और इसको लेना कैसे हम ये बताते हैं आपको। इसको 10-10 मिनट पर जीभ में तीन ड्रॉप डालना है। कुत्ता काट ले जिस इंसान को, उसके जीभ पे 10-10 मिनट पर तीन ड्रॉप डालना है। कितना भी पागल कुत्ता काट ले, आप ये दवा दे दीजिए और भूल जाइए कि कोई इंजेक्शन देना है। इस दवा को सूरज की धूप, रेफ्रिजरेटर से बचाना है। रेबीज़ सिर्फ पागल कुत्ते के काटने से ही होता है, ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखिएगा। साधारण कुत्ता काट ले तो रेबीज़ नहीं होता है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आप भी जान गए होंगे कि ऐसी कौन सी दवा है या जिसे देने से किसी भी इंसान को अगर पागल कुत्ता काट ले तो उसे कोई भी बीमारी नहीं होगी और रेबीज़ केवल का पागल कुत्ते के काटने से होता है। तो आप भी जान गए होंगे। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर आपने अभी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल gharelu upay को तुरंत सब्सक्राइब कर ले, ताकि आगे भी आपको इस चैनल पर डाले जाने वाले इम्पोर्टेंट वीडियोस मिलते रहें। और अगर आपने अभी तक आपके मन में इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल या सुझाव आ रहे हों तो इसे कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछें, हम उसका जवाब देंगे। तब तक मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद।